मुणावर पंचाय समीती की सभी ग्राम पंचायतों के चुनावचिन आवंटन करने के बाद सरपंच प्रत्याशियों ने प्रचार प्रसारतीज कर दिया है वहीं ग्राम पंचत मातोर से सरपंच पद हेतू पृतियासी साहिना बानो पत्नी तारिफ खां के द्वरा गाउं में जन संपर्क किया गया वही साहिना बानो पत्मी तारिफ खांका कहना है कि यदि ग्राम वासियों के आशिरवात से उन्हें मौका मिलता है तो आने वाले एक वर्स में ग्राम मातोर की तस्वीर और तकदीर भी बदल दे जाएगी नई नई उन्नत टेक्नलोजी और प्रिशासनिक और राजनितिक तंतर से सीधा संपरकर गाओं के विकास के लिए नए आयामते किया जाएंगे वही सरपंच प्रत्यासी साहिना बानो सोसल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखत हुए गाओं में जन संपरकर रहे हैं पूरा कराएंगे देखिए मेरे टाइम में मेरे एक सपना था गाओं में प्रात्मी किसाले बनवाने का उस सपने को मैं अपनी पत्नी को सरपंच बन के माध्यम से उसको पूरा कराऊंगा और और बालिका बालिकाओं के लिए अलग से विद्याले की विद्याले बनवाने क त्र endeavor आखया जाएगा और यह संभाव पोरा किया जाएगा कुछ पर पानी, उनको भी अर्समभव पूरा किया जाएगा ताकि गाओं में पानी की समस्चा ना रहे देखिए लोगों का मैं जो सोषता था कि मुझे कितना response मिलेगा लोग कितना चाहेंगे 5 साल के बाद जो result मिल रहा है तो मुझे बड़ा अच्छा नवा हो रहा है कि जहां भी हम जाते हैं तो हर जगे person सा मिल रही है और सब की चाहते है कि मेरी धर्म पत्नी को मोका मिले और पुने वो का विकास कारे आगे प्रोग्रेस में रहे जैसा कि अब हमारा चुनाव चीन है रोड लाइट और ये मेरी पत्नी का सबसे पहला सपना हो चुका है कि जब मेरा चुनाव चीन रोड लाइट आया है तो चुनाव जीतने के बाद पहला काम यही होगा कि संपुन ग्राम में रोड लाइट लगाई जाए। और समस जन से मेरी अपील है कि कोरोना महारी के चलते हुए सबी अपनी सेफटी का अपने ध्यान रखें और मुँपर मास्क लगाएं ताकि इस बिमारी से कुछ समादान हो इस बिमारी से बचाओ हो सके और सोसल डिस्टेंसी की पालना करें पांच वक्तियों से ज़्यादा भ बचाओ हर समबो अपना बचाओ करें नमस्कार मैं हूँ आसिप खान और हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहे 24 टीवी नेटवर्क राजस्थान अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें